रिपोर्ट उठाने की बात को लेकर बगाना थाना शेत्र की एक महिला पर ससुराल पक्षी के लोगों ने केरोसिन डाल दिया जिसके बाद महिला ने शोर मचाया तो आसपास के लोग एकत्रित हुए उसके बाद वहां ससुराल पक्षी के लोग मौके से फरार हो गए वहीं प पंबिर मामला सामने आया है जिसमें आरोप हे की बगाना थाना शेत्र इसकी नंबर आठ में रिपोर्ट उठाने की बात को लेकर ससुराल पक्ष के लोगों ने महिला के गर में गुश कर महिला पर केरोसिन डाल दिया महिला के शोर मचाने पर जब पड़ोसी एकत्रित हुए तो ससुराल पक्ष के लोग मोके से फरार हो गए हैं वहीं महिला की शिकायत पर बगाना पुलिस ने दोशों के खिलाब विविन धाराओं में प्रकरन परंजिवत किया है पिरित महिला हीना कुरेशी पिता नासीर हुसेन ने बताया कि उसका विवा तीन साल पहले समीर पित सद्धिक बाबा निवासी एकता कॉलनी के साथ हुआ था बाद में ससुराल पक्ष दौरा मुझे प्रतारित किया जा रहा था जिसकी सिकायत मेरे दौरा थाने पर भी दर्ज करवाई गई है जिसको लेकर मेरे पती ने दूसरी महिला से मेरे बिना जानकरी के विवा कर लिय जिसको लेकर मेरे दौरा थाने पर भी शिकायत दर्ज की गई उस रिपेव रिपोर्ट को उठाने के लिए ससुराल पक्ष दौरा बार बार मुझे पर दबाओ बनाया जा रहा है और परिशान किया जा रहा है आज रहिवार को दोपर में जब मैं मेरे माता पिता के गर पर अकेली थी तभी मेरे पती समीर ससूर सिद्धिक बाबा सासू सलमा एयों समीर की दूसरी पतनी मेरे गर आई और रिपोर्ट उठाने की बात को लेकर विवाद करने लगे और मुझे गंदी गंदी गालिया देने लगे जब विवाद करने से रोका तो मेरे पती और उपस्त उसके लोग एकत्रित हो गए जिस पर सभी जने बाग गए वहीं उक्त मामले में हीना कुरेशी की रिपोर्ट पर बागाना पुलिस ने समीर पिता सद्धिक बाबा सल्मा एं हीना प्ठान के विरुद्ध भारती दंड सहिता 1860 की धारा 323, 204, 506, 452, 34 IPS के तहत प्रकंदर्ज कर मामले में आगे की कारवाई शुरू कर दिये पर आक कैंदर्ज कर दूसके में उसके ऊस्का लेड डाला मेरो पर जब बचार मुल्लं वालों नहीं तो पकड़ाउं गोग रगगा अब क्या करना चाओगे आपक आपकार जाओगों पर अब खावाई करना चाहने निपर ने पर जोनिदी निख ब कर दोनिदी निदी अर झाल झाल